आप सभी को Uttarakhand के पारंपरिक लोक पर्व, बाल पर्व phooldei की हार्दिक शुभकामनाएँ। phooldei त्यौहार मुख्यतः छोटे छोटे बच्चों द्वारा मनाया जाता है। यह चैत्र संक्रांति के दिन मनाया जाता है, क्योंकि हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र मास, जिसे हम फरवरी मार्च में मनाते हैं क्रिश्चियन और इंग्लिश कैलेंडर के हिसाब से, चैत्र मास ही हिंदू नववर्ष का पहला महीना होता है। तो एक किस्म से हम इसको न्यू ईयर की बिगनिंग भी कह सकते हैं। It symbolizes arrival of spring and beginning of agriculture season. यह त्यौहार पूरे Uttarakhand में बाल पर्व के रूप में मनाया जाता है और यूथ लीडरशिप का ये एक यूनिक एग्जाम्पल है। छोटे बच्चों द्वारा खुद इसमें कलेक्टिव एक्शन किया जाता है। वो लोग टीम्स बनाते हैं, टीम बिल्डिंग एक्टिविटी सीखते हैं, फूलों को चुनना चुनते हैं, खुद से थोड़ा जोखिम लेते हैं, रिस्क लेते हैं, प्लानिंग करते हैं कि कल पहला फूल किसके घर में डालेंगे, दोबारा किसके घर में डालेंगे, तीसरे नंबर पे किसके डालेंगे। और ये एक बहुत ही अच्छा लीडरशिप का एग्जाम्पल है। ये माना जाता है कि जिन दरवाज़ों पर फूल डलते हैं इन, इस महीने में और इन दिनों में, वहाँ देवी देवता साल भर खुश रहते हैं और वहाँ पर आशीर्वाद देते हैं। इन बच्चों की टोली को फुलियारी कहा जाता है और इन्हें गांव वाले या घर वाले मिठाइयाँ, गुड़ देते हैं। और ये त्यौहार लगातार लगभग एक महीने तक मनाया जाता है और कहीं-कहीं ये त्यौहार तीन दिन के लिए भी मनाया जाता है, कहीं एक हफ्ते, कहीं पंद्रह दिन के लिए भी मनाया जाता है। मुझे खुद अपने बचपन की याद है कि मैंने लगभग कई सालों तक हमने, हमारे भाई बहनों ने, दोस्तों ने ये त्यौहार मनाया था। और आज ये त्यौहार Uttarakhand में कई जगहों से विलुप्त होता जा रहा है, लेकिन धात संस्था और the RIMT institute पिछले करीबन तीन सालों से इस त्यौहार को पूरे Uttarakhand में 500 से ज़्यादा स्कूल के बच्चों के साथ Uttarakhand में गढ़वाल, कुमाऊं और जौनसार में मनाती आ रही है। और आज इस त्यौहार को एक राज्य पर्व का दर्जा मिल चुका है और ये त्यौहार Uttarakhand की विशिष्ट एक पहचान बनता जा रहा है पूरी दुनिया में। तो आइए आप और हम भी अपने अपने घर के दरवाज़ों पे छोटे बच्चों से फूल।